Guys welcome back to my channel. दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप लोग एक एईपीएस संचालक हैं और यहाँ पर सीएसपी संचालक हैं, किसी भी बैंक की आईडी लेके काम करते हैं या फिर किसी भी एईपीएस कंपनी के साथ जुड़ के काम करते हैं, तो NPCI National Payments Corporation of India का यहाँ पर जो ये अपडेट लागू किया गया है ये जानना आप लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा बेहद ज़रूरी है। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, उम्मीद करते हैं आपके लिए बहुत ही बड़ा हेल्पफुल वीडियो होने वाला है। अगर आप लोग ये वीडियो को मिस करते हैं तो हंड्रेड परसेंट एक बड़ी जानकारी मिस करिएगा, तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर जो इस वीडियो को पूरा देखिए। आपसे हम रिक्वेस्ट करते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलते रहे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते जानते हैं NPCI National Payments Corporation of India का ये कौन सा ऐसा अपडेट है जिसको लेके यहाँ पर काफी ज्यादा बेनिफिट होने वाला है आपको। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस तो जैसा कि आपको पता है NPCI National Payments Corporation of India ने यहाँ पर दो हज़ार तेईस के अंदर ही ये जो लागू कर दिया था और ये जो नियम हैं और यहाँ पर ये जो अपडेट है एनपीसीआई की ये दो हज़ार तेईस से ही चल रही है, लेकिन सख्ती से लागू करने के लिए यहाँ पर जो है two factor authentication two F A का यहाँ पर जो आप लोग देखते होंगे टू एफ ए यहाँ पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का यहाँ पर जो है पहले ऑप्शन आता था, लेकिन फर्स्ट टाइम आप लोग जो है जैसे एईपीएस को स्टार्ट करते थे तो फर्स्ट टाइम दिन में एक बार आपको फिंगर लगाना पड़ता था, तभी आप लोग उस आईडी से काम कर पाते थे। और यहाँ की जो अपडेट है दोस्तों, यहाँ पर जैसा कि आपको पता है एनपीसीआई ने पहले ही बता दिया था कि आपको हर एक ट्रांजैक्शन पे यहाँ पर जो आपको अपना फिंगर ऑथेंटिकेशन करके आप लोग आईडी को इस्तेमाल कर पाइएगा, तो वैसा ही ये नियम लागू हो चुका है। और मैं आपको बता दूँ ये कौन सी एईपीएस संचालक के लिए, क्या ये वाकई में सभी के लिए लागू हो चुका है, क्या ये सही बात है या नहीं है, तो इसमें मैं आपको बता दूं, यहाँ पर देखिए अगर NPCI National Payments Corporation of India जैसा कि पहले से आपको कहता था, यहाँ पर किसी भी एईपीएस कंपनी के आप आईडी लिए होंगे तो आप लोग देखते होंगे टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का यहाँ पे पहले से ही ऑप्शन आपको मिलता होगा। अगर आप लोग रॉयनिट के हैं तो सबसे पहले रॉयनिट में ये यहाँ पर जो है यहाँ पर ये जो प्रोवाइड किया गया था सर्विस, तो अगर आप लोग रॉयनिट के सीएसपी संचालक हैं, रॉयनिट की आईडी चलाते हैं या फिर कोई सी भी अदर, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन जितनी भी एईपीएस कंपनी है इंडिया के अंदर, ये सभी के अंदर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन का ऑप्शन आ चुका था। लेकिन जैसे कि ये पहले कैसे काम करता था, मान लीजिए आपने किसी भी ग्राहक का पैसा विड्रॉल करना है, ठीक है, तो आधार पे के माध्यम से वहां पे विड्रॉल करते थे, लेकिन उससे पहले फिंगर लगाने से पहले, मतलब कि ग्राहक का यहाँ पर फिंगर लगाने से पहले पहले अपना जो ई केवाईसी करना पड़ता था, ठीक है। तो आप लोग जो है ना फर्स्ट टाइम, मतलब कि दिन में आप दस बजे दुकान खोलते हैं तो फर्स्ट टाइम अगर काम करते हैं आईडी पे, तो आपको जो है एक दिन में एक बार अपना फिंगर, एजेंट का फिंगर लगाना पड़ता था, फिर उसके बाद से जो आप किसी भी ग्राहक का पैसा को विड्रॉल कर पाते थे। लेकिन अभी की जो अपडेट है दोस्तों, यहाँ पर ये बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है। और यहाँ पर अभी क्या है कि मान लीजिए आपने किसी भी बैंक का सीएसपी ले रखा है, पहले से ये सभी बैंकों के अंदर ऑप्शन है, ठीक है, लेकिन ये एईपीएस कंपनी के अंदर नहीं था। तो एनपीसीआई ने यहाँ पर फ्रॉड को देखते हुए और फ्रॉड को यहाँ पर जो है मद्देनजर रखते हुए यहाँ पर बहुत ही बड़ी अपडेट लाई है ताकि फ्रॉड को रोका जा सके। और इससे कहीं हद तक दोस्तों हंड्रेड तो नहीं, यहाँ पे 99% फ्रॉड होने के चांसेस आपके घट जाते हैं और किसी भी ग्राहक का यहाँ पर फ्रॉड होने का कोई चांसेस ही नहीं बचता है। जैसा कि आप लोग किसी भी ग्राहक का पैसा निकालते हैं, मान लीजिए मेरे पास जो है एक पर्सन आया और जि, जिसका मैंने अपना पहले फिंगर लगाया, फिर उस ग्राहक का पैसा निकाला, फिर वो बड़ा ग्राहक चला गया, ठीक है, वो जो है कस्टमर चला गया, फिर उसके बाद दूसरा कोई ग्राहक आता है तो फिर से मुझे अपना ई के वाई सी करना पड़ेगा और ऑथेंटिकेशन करने के बाद फिर मैं उस ग्राहक का पैसा निकाल पाऊंगा। मतलब मान लीजिए कि अगर ये जो है एक पर्सन जो है ए पर्सन आपके पास आता है, ठीक है, ए पर्सन को आप पैसा निकाल के दे देते हैं उसका फिंगर वगैरह लगा के, और जैसे फिर बी पर्सन आता है तो बी पर्सन को यहाँ पर उसका पैसा निकालने से पहले आपको जो अपना थंब लगाना पड़ेगा और अपना यहाँ पर केवाईसी फिर से करके आप लोग जो है केवाईसी तो इसे नहीं कहेंगे, यहाँ पर टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन यहाँ पर आपको अपना बायोमेट्रिक कैप्चर करके फिर आप जो है बी पर्सन का पैसा निकालिएगा। ऐसी ही तरीके से आप सी पर्सन फिर कोई आता है, तीसरा बंदा कोई आता है तो फिर उससे उसके ट्रांजैक्शन से पहले आपको फिर से अपना यहाँ पर जो है आपको एक बार फिंगर लगाना पड़ेगा, फिर उसका आईडी से आप लोग या उसके बैंक से आप लोग पैसा निकाल सकते हैं, ठीक है। तो ये ऐसे काम करेगा अपडेट, तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। यहाँ पर ये ग्राहक के लिए और ज़्यादा बेनिफिट है और एईपीएस संचालक के लिए तो हंड्रेड परसेंट यहाँ पर सेफ है और बहुत ही अच्छी यहाँ पर जो है अपडेट लाया है एनपीसीआई। और ये जो है ना फ्रॉड को रोकने के लिए कैसे ये काम करेगा, जैसे मान लीजिए पहले क्या होता था कि काफ़ी सारे एईपीएस संचालक जो फ्रॉड करने के नियत से बहते थे, यहाँ पर भोले वालों के नाम पे, भोले वाले लोगों के नाम पे आईडी यहाँ पर परचेस कर लेते थे कि किसी भी एईपीएस कंपनी का, और किसी भी एईपीएस कंपनी का आईडी उसके डॉक्यूमेंट्स पे ले लेते थे, आधार कार्ड, पैन कार्ड, उसको बिना बताए आप यहाँ पर जो काफ़ी सारे फ्रॉड करने वाले उसके आईडी के नाम पे यहाँ उसके नाम पे जो है एक एईपीएस संचालक की आईडी ले लेते थे और एईपीएस का काम करते थे और उससे फ्रॉड ट्रांजैक्शन करके ग्राहक का लूट किया और यहाँ पर रफू चक्कर हो जाते थे। और वो जो है यहाँ पर एनपीसीआई को यहाँ पर जैसे पता चला और ये सब चीज़ें जब यहाँ पर ये आने लगी सामने ज़्यादा हद तक, तो यहाँ पर NPCI National Payments Corporation of India ने टू फैक्टर का यहाँ पर जो आपके लिए टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन लाया। उसके बाद जो आपको पर ट्रांजैक्शन पे आपको अपना जो है ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा। इसको आप लोग जो है ध्यान से यहाँ पर आप लोग ये अपडेट को सुन लिए हैं तो आपको समझ में आया होगा। अगर आप लोग इसी तरीके इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं, इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आप लोग जुड़े रहना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल को यहाँ पर लाइक करें इस वीडियो को। और अगर आप लोग को ऐसा ही वीडियो देखने में इंटरेस्टेड है तो आप लोग कमेंट्स में बताइए। मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।